हरियाना के सिर्सा की उपतहसील गोरिवाला में पीम के योजना के तहट डिपु होल्डर द्वारा खराब राशन वित्रीत किये जाने की वजह से गाउं के एएवाई बीपियल ओपियेच कारधारकों में गहरा रोश पनप गया वहीं गरामिनों ने खाद्यावम आपूर्ती विभाग के अधिकारियों द्वारा खराब राशन वित्रीत करक्षितर में बिमारियों को बढ़ावा देने का आरोप लगाया राशनकारधारक हरचंद गंगाराम दौलतराम धरमपार रिंकुवादी ने बताया कि गाउं में जुलाई महा का राशन आबंटन की मुन्यादी करवाई गई जैसे ही कारदारक राशन लेने के लिए डिपू होल्डर के पात गए तो देखा कि बोरियां फटी पुरानी प्रतीत हो रही थी जिन बोरियों में अनाज भरा हुआ था उन पर मारका वियुत्तर प्रदेश वे पंजाब का लगा हुआ था इस बारे में जब डिपू होल्डर से बात की गई तो उन्होंने बताया कि बोरियां ही पुरानी है इसमें भरा अनाज परयोग में लाने की योग्य है डिप होल्डर द्वारा जैसे ही बोरी में से गेहुं बाहर निकालकर अन्या बोरी में गरहक को तोर कर दिया जाने लगा, तो उसमें गेहुं के 7-7 पत्तर के टुगडे, कंकर वे काफी मातरा में मिट्टी पाई गई, जिसे गरहक ने लेने से साफ इंकार कर दिया डिप होल्डर द्वारा गरहक को दूसरी बोरी ते अनाज देने की बात कही गई जैसे ही दूसरी बोरी खोली गई तो उसमें उससे भी ज़्यादा कंकर पत्थर पाए गए एकाएक आठ बोरियां खोली गई सभी में वही स्थिति पाई गई वही खड़े गरहकों ने सरपंच को सूचना दी सूचना पाकर सरपंच मोके पर पहुंचा तो उसने बोरियों में भरे अनाज को देखकर हैरान गेज जताई उन्होंने डिप होल्डर को साफ सुत्रा अनाज देने की बात कही वही सरपंच ने खाद्याइवम अपूरती वभा के इंस्पेक्टर से दुर्भाश के माद्यम से संपर्क करने की कोशिश की गई तो उनका फोन स्विच चोफा रहा था इस पूरे गठना करम को लेकर गरामेनों ने सरकार से मांग करते हुए कहा कि इस तरह के एनिमेता युत राशन की सप्लाई करने वालों के किलाब सक्त से सक्त कारवाई की जानी चाहिए ताकि सबी लोगों को अच्छा खाने लाएक राशन की दुकान से अनाज उपलब थो सके अनिल कुमार ब्रो रिपोर्ट अचका हुँ देश विदेश के तमाम ख़परों से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें सच कहुँ और वेल आइकन प्रेस करके पाएं हर लेटेस्ट अपदेट सबसे पहले